गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट 59 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 23 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे मानव नेत्र व रंग बिरंगा संसार, कैसे हमें जो रंग है वो दिखते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए, पिछली वर्कशीट में हमने अपवर्तन के बारे में पढ़ा था, तो वो क्या होता है एक बार मैं फिर से बता देती हूँ कि प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय अपने सीधे पथ से मुड़ने की घटना को अपवर्तन कहते हैं। कहने का मतलब है कि मैंने आपको एक उदाहरण से भी बताया था कि जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक नदी है, ठीक है, ये पानी है, तो आपकी जो भी रेखा आ रही है, मतलब जो आपकी प्रकाश है, प्रकाश की रेखा है, प्रकाश आ रहा है तो वो यहाँ से हवा में आ रहा है। हवा में आने के बाद जब वो पानी के अंदर जाता है तो माध्यम बदल जाता है, यहाँ हवा था और यहाँ पानी है, तो प्रकाश पानी के अंदर क्या हो जाएगा, सीधे जाने की बजाय मुड़ जाएगा, ठीक है, इधर मुड़ जाएगा। तो इसी घटना को क्या बोलते हैं हम, अपवर्तन कहते हैं, ठीक है। प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय अपने सीधे पथ से मुड़ने की घटना को अपवर्तन कहते हैं। अब देखो प्रिज्म के बारे में आज हम थोड़ा सा जानेंगे, प्रिज्म क्या होता है, किस तरह का वो काम करता है। तो देखो प्रिज्म ये सामान्यतः क्या है, एक कांच का बना होता है ये। इसमें दो त्रिकोणीय आधार व तीन आयताकार पार्श्व सतहें होती हैं, मतलब ये परत से बना होता है, तीन आयताकार और दो त्रिकोण की परतों से ये बना होता है, ठीक है। ये मैं कोशिश करूँगी आपको कभी भी लाइव क्लास में या फिर एक छोटी सी शॉर्ट्स में मैं आपके लिए वीडियो डाल दूँगी। अगर आप लोगों ने देख रखा है तो वेल एंड गुड, अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी बच्चे ने नहीं देख रखा होगा तो मैं कोशिश करूँगी ढूँढने की, शायद मेरे पास है, तो मैं आपको दिखाऊंगी क्या होता है प्रिज्म, उसको वो कैसे काम करता है, ठीक है। उसके बाद देखो प्रिज्म कोण, प्रिज्म कोण क्या होता है, दो निकटवर्ती पार्श्व सतहों के बीच का कोण। ये दो आपके कोण, ये दो आपके क्या है, सतह है, दो आपस की पार्श्व सतह है, इनके बीच का जो कोण है वो क्या होता है, प्रिज्म कोण होता है। उसके बाद है प्रिज्म से अपवर्तन, कैसे उसके अनुसार जो पर प्रिज्म है उससे अपवर्तन होता है। पिछली वर्कशीट में हमने पढ़ा था तो का जो ग्लास है, जो आयतकार आपका कांच है, शीशा है, उसके अंदर से कैसे अपवर्तन होता है। अब देखेंगे हम प्रिज्म के अंदर कैसे होता है। तो हमने पिछले अध्याय में आयताकार स्लैब से अपवर्तन के बारे में अध्ययन किया है। तो प्रिज्म में अपवर्तन उससे थोड़ा अलग है। प्रिज्म में निर्गत किरण की, निर्गत किरण की दिशा आपतित किरण की दिशा से भिन्न होती है। इस कारण प्रिज्म से अपवर्तन के दौरान एक और रोचक घटना होती है। क्या होता है यहाँ पे देखो, कहने का मतलब है कि जो ये अपतीत किरण है, ये आपकी स्लैब, आयतकार स्लैब की जो केस था उसके अंदर अपतीत किरण और निर्गत किरण क्या होती थी, आपस में समानांतर होती थी। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। ये क्या होती है, यहाँ इनकी जो दिशा है वो अलग होती है। इस कारण एक ऐसे रोचक घटना होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, विक्षेपण हम बोलते हैं, ठीक है। वो हमें इसके कारण दिखाई देता है। क्या होता है देखो, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। देखो मैं आपको एग्जाम्पल जो ये आपका चित्र है इसमें बता देती हूँ। अपतीत किरण क्या है? जो आपकी रेख, जो किरण आपकी गई है अंदर जाकर ये क्या होगी? आपकी अपवर्तित किरण होगी और वापस जब बाहर आएगी तो वो होती है निर्गत किरण, ठीक है। तो अब जो अपतीत किरण और निर्गत किरण के बीच का जो आपका कोण है उसको हम बोलते हैं विचलन कोण। क्या बोलते हैं? विचलन कोण। अपतीत, आपतीत किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को हम बोलते हैं विचलन कोण। अब देखो, अब है विक्षेपण। विक्षेपण क्या होता है? सूर्य का श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से होकर गुजरता है तो प्रिज्म श्वेत प्रकाश को सात अवयवी रंगों में विभक्त कर देता है। कहने का मतलब देखो, जब सूर्य, जब सूरज जो होता है वो उसके एक जो लाइट होती है ना वो सात रंगों से बनी होती है, ठीक है। तो जो सूरज की वाइट लाइट होती है, श्वेत जो प्रकाश होता है, वो जब हम जो प्रिज्म पर लगता है ना जब, तो सात रंग हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। वो सात रंग कौन से कौन से होते हैं, उनको याद करने का एक तरीका है विबग्योर, ठीक है। आपको ये याद रखना है विबग्योर, ये स्पेलिंग याद रखनी है आपको इंग्लिश की। इस प्रक्रिया को विक्षेपण कहते हैं। किस प्रक्रिया को कहते हैं? जब आपकी जो सूर्य की सफ़ेद जो प्रकाश है आपका वो प्रिज्म पर गुजरता है तो जो सात रंग हम निकल कर आते हैं, इस जो घटना है इसको हम क्या बोलते हैं, इस प्रक्रिया को बोलते हैं विक्षेपण। उसको याद करना है। मान लीजिए इन रंगों को क्रम में याद रखने के लिए युक्ति क्या है? विबग्योर। क्रम में याद रखना, क्योंकि जो ये रंग है ये हमें इसी क्रम में हमेशा दिखते हैं, ठीक है। जो विबग्योर है नीचे से लिखना आपको स्टार्ट करना है, ये दिख रहा है ना आपको, नीचे से विबग्योर लिखा हुआ है, V I B G Y O R. V से वॉयलेंट, ठीक है, वॉयलेंट मतलब बैंगनी, आई से इंडिगो जामुनी जो हमारा रंग होता है, ब्लू नीला, ग्रीन हरा, येलो पीला, ऑरेंज नारंगी तथा रेड लाल। तो विबग्योर ये क्या है आपका क्रम याद करने का एक युक्ति है। अवयवी वर्णों के इस बैंड को स्पेक्ट्रम कहते हैं। जो ये रंगों की जो आपकी ये प्रक्रिया हुई, जो ये रंग आपके दिख रहे हैं आपको, तो इसका जो ये बैंड बन रहा है अलग-अलग रंगों का आपस में, तो इसको हम बोलते हैं स्पेक्ट्रम, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम बनने का कारण क्या है, क्यों बनता है ये स्पेक्ट्रम, क्यों हमें ये सात रंग दिखते हैं? तो देखो, जो सूर्य की सफ़ेद प्रकाश, जो उसका श्वेत प्रकाश सात रंगों से बना होता है, हर रंग का अपना एक अलग-अलग तरंग दैर्ध्य होता है। सूर्य का श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो उसमें उपस्थित सभी वर्ण अलग-अलग कोण पर मुड़कर प्रिज्म से निर्गत होते हैं और उसे हम क्या कहते हैं, उससे हमें स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। मतलब जो सफ़ेद रंग है सबके अलग-अलग क्या होते हैं, उनकी अलग-अलग तरंग दैर्ध्य होते हैं। तो कोई ज़्यादा मुड़ सकता है, कोई कम मुड़ सकता है, जिसके कारण अलग-अलग रंगों की हमारे पास स्पेक्ट्रम हमें मिलता है, ठीक है। तो देखो जो लाल रंग है, यहाँ पर सात जो रंग थे विबग्योर थे, उसमें जो लाल रंग है उसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। ये बात ध्यान रखना है, जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक का मतलब ये क्या कहना चाहता है कि वो रंग आपको सबसे ज़्यादा दिखेगा, ठीक है। आपने देखा होगा कि जो हमारा ऊपर आप आसमान है, उसमें रंग तो सारे होते हैं, लेकिन लाल रंग हमें सबसे ज़्यादा दिखता है क्योंकि उसका जो तरंग दैर्ध्य है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, और वह सबसे कम मुड़ता है। और जो बैंगनी रंग है उसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है और यह सबसे अधिक मुड़ता है, ठीक है। अब देखो इंद्रधनुष के बारे में हम पढ़ेंगे। इंद्रधनुष क्या होता है? यह एक प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। यह वायुमंडल में उपस्थित जल की बूंद द्वारा सूर्य के प्रकाश का विक्षेपण होने पर उत्पन्न होता है, ठीक है। क्या होता है यह इंद्रधनुष? आपने देखा होगा कि जो आसमान में जब बारिश होती है और एक साथ धूप सूरज भी निकला होता है तब हमें दिखाई देता है, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? देखो ये क्या होता है, नेचुरली अपने आप ही दिखता है, इसे कोई बनाता नहीं है। क्यों होता है? जो ये हमारा वायुमंडल होता है उसमें बहुत सारी छोटी छोटी जल की बूंद होती है, तो उन जल की बूंदों में क्या होता है, विक्षेपण होता है, ठीक है। किस कारण होता है? जो सूर्य का प्रकाश होता है उसके कारण होता है। कैसे? जो जल की छोटी बूंदें होती है ना, वो प्रिज्म की तरह काम करती हैं, ठीक है। जब सूर्य का जो प्रकाश है उस उस बूंद में पड़ता है, उस बूंदों में प्रवेश करता है, तब क्या होता है, अपवर्तित व विक्षेपित होता है। ये देखो, जैसे ये कि आपका सूर्य का प्रकाश यहाँ गया तो यहाँ पे माध्यम बदला, माध्यम बदला, यहाँ हवा थी, अब ये पानी के अंदर जा रहा है तो क्या होगा, अपवर्तन होगा। तो अपवर्तन होगा तो ये क्या होगा, मुड़ जाएगी यहाँ पर। अपवर्तन वह विक्षेपित, विक्षेपित भी होगा यहाँ पे। विक्षेपित मतलब क्या होता है, जो आपके रंग है वो निकलेंगे, इसके अंदर आपको रंग मिलेंगे जो आपकी बारिश है उसकी बूंदों के अंदर, ठीक है, रंग होंगे। तो वह फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन मतलब आंतरिक होता है अंदर, और परावर्तन मतलब वो फिर से क्या कर रहा है, आपस में वो मुड़ के मतलब टकरा के, मुड़ना तो क्या हो जाता है, अपवर्तन हो जाता है, लेकिन वो टकरा कर वापस कहीं जा रहा है तो वो परावर्तन हो जाता है। तो यहाँ पर टकरा कर ये वापस मुड़ रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, आंतरिक परावर्तन, अंदर ही मुड़ रहा है तो इंटरनल रिफ्लेक्शन हम जिसको बोलते हैं, आंतरिक परावर्तन के पश्चात पुनः फिर से क्या होगा, विक्षेपित होकर जल की बूंद से निर्गत होते हुए इंद्रधनुष का निर्माण करेगा। फिर से जो रंग है बूंद के अंदर से वो बाहर निकलेंगे, जो कि हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। इस तरीके से जो इंद्रधनुष है वो बनता है। अब देखो ये आपको फॉर्मूला यहाँ पे एक सूत्र दिया हुआ है, विचलन कोण क्या होता है, एक बटे तरंग दैर्ध्य। इसका मतलब क्या है कि जब, जब अगर किसी का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होगा तो विचलन कोण कम होगा, तरंग दैर्ध्य कम होगा तो विचलन कोण ज़्यादा होगा, ठीक है। मतलब ये आपस में एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। अब आते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। पहला हमारा प्रश्न है, प्रकाश का आयतकार स्लैब से विक्षेपण प्रिज्म के से विक्षेपण से किस प्रकार भिन्न है, ये आपको बताना है। तो देखो उत्तर नंबर एक, प्रकाश का आयताकार स्लैब से विक्षेपण प्रिज्म के विश्लेषण से किस प्रकार भिन्न है? तो उत्तर है आपका, आयताकार स्लैब में दो समानांतर पृष्ठों पर अपवर्तन के पश्चात निर्गत किरण पहले पृष्ठ पर आपतित किरण के समानांतर होती है। उसमें जो हमारी आपतित है और निर्गत कोण, निर्गत किरण है वो क्या होती है? समानांतर होती है। लेकिन शीशे के प्रिज्म में प्रकाश की आपतित किरण प्रकाश की निर्गत किरण के समानांतर नहीं होती। इसमें ऐसा नहीं होता। जो प्रकाश की किरण है शीशे के प्रिज्म में प्रवेश करती है तब यह दो बार मुड़ती है, उसमें नहीं मुड़ती। उसमें क्या होता है कि क्या जो आपका आयतकार स्लैब था उसके अंदर से यहाँ आकर ऐसे निकल जाती है, तो जो ये आपकी यहाँ रेखा आती है ना वो इसके आप आगे जाकर क्या होती है, समानांतर होती है। लेकिन इसमें जब भी हमने प्रिज्म पढ़ा था इसके अंदर तो ऐसे निकल जाती है, तो क्या ये और ये समानांतर होंगी? इसको खींचोगे तो ये और ये समानांतर नहीं होती। तो यही फर्क है कि इसमें जो हमारा स्लैब, आयतकार स्लैब है और जो हमारा प्रिज्म है, ठीक है। तो ये हो जाता है बेटा हमारा प्रश्न नंबर एक। अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर दो पे। प्रश्न नंबर दो देखो क्या है। प्रश्न नंबर दो है, इंद्रधनुष का निर्माण किस प्रकार होता है, ये आपको बताना है। इंद्रधनुष का निर्माण किस प्रकार होता है? तो उत्तर में आप लिखोगे, यह वायुमंडल में उपस्थित जल की बूंदों द्वारा सूर्य के प्रकाश का विक्षेपण होने पर उत्पन्न होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो जल, जो हमारी जल होता है हमारे वायु मंडल में, तो उसमें क्या होता है, वो जल किसकी तरह काम करता है, वो जो छोटी छोटी बूंदें हैं जल, वो प्रिज्म की तरह कार्य करता है, ठीक है। तो जो सूर्य की प्रकाश उस पर पड़ती है उसके कारण विक्षेपण होता है। तो जब सूर्य का प्रकाश इन बूंदों में प्रवेश करता है, जब सूर्य का प्रकाश इन बूंदों में प्रवेश करता है, जब तब अपवर्तित व विक्षेपित होता है। फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के पश्चात पुनः विक्षेपित होकर जल की बूंद से निर्गत होते हुए इंद्रधनुष का निर्माण करता है, ठीक है। तो ये आपको लिखने के बाद बेटा ये पिक्चर भी आपको बनानी है, ठीक है। ये भी आप बनाओगे तो आपके जो मार्क्स अगर आपको अच्छे लेने हैं तो जितने ज़्यादा डायग्राम्स आप बना सकते हो वो आप बनाओ, ठीक है। उससे जो एग्जामिनर है उसको लगता है कि हाँ बच्चे ने पढ़ा है, तो डायग्राम से मतलब सारी बातें क्लियर हो जाती हैं। कुछ चीज़ें आप लिख नहीं पाते, लिखना नहीं आता कुछ बच्चों को, तो डायग्राम आप चित्र बना देते हो तो ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें चित्र से ही क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। तो ये चित्र भी आपको बनाना है। तो देखो ये हो गया आपका उत्तर नंबर दो, ठीक है। ये है प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो का उत्तर ये आपको सारा लिखना है, ये आपको लिखना है, और ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, नीचे ये चित्र बनाना है। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो। अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न नंबर तीन क्या है देखो, प्रश्न तीन आपका फिल इन द ब्लैंक्स, आपको रिक्त स्थान दो भरने हैं। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य बेटा यहाँ ऊपर र लगा लेना, सबसे अधिक होता है वह बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। तो एक डैश में आपका अधिक आएगा और दूसरे रिक्त स्थान में क्या आएगा, तरंग दैर्ध्य आएगा, ठीक है। ये आपको र ऊपर लगा लेना ध्यान से। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। अब हम चलते हैं हमारी वर्कशीट के आज के आखिरी प्रश्न पे। आखिरी प्रश्न है हमारा, किसी प्रिज्म का विक्षेपण कोण किसे कहते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है।
तो आप लिखोगे, आपतीत किरण को आगे बढ़ाने पर तथा निर्गत किरण को पीछे बढ़ाने पर उनके मध्य जो कोण बनता है उसे प्रिज्म कोण कहते हैं, प्रिज्म का विक्षेपण कोण कहते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका प्रश्न नंबर चार। तो ये चार प्रश्न आज आपकी वर्कशीट में दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से चारों प्रश्न समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट आपको पूरी वर्कशीट में या प्रश्न उत्तर में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.